सबसे पहला अतिशय महत्वपूर्ण बात लिखी है कि भोजन उष्ण होना चाहिए। उष्ण मतलब पका हुआ गर्मा गर्म भोजन होना चाहिए। कोई भी चीज़ पर अग्नि संस्कार होने के बाद दोबारा अग्नि संस्कार नहीं किया जाता। भोजन पकाया, सब्जी बनाई तो एक बार पक गई तो उसको गर्म है तब तक ही खाना चाहिए। दोबारा हम गर्म करके खाएंगे तो उस पे उसका खर पाक बन के विदाही बनता है। विदाही मतलब शरीर में जाके गर्म गर्मी पैदा करेगा और देर से पचेगा, पित्त की बीमारी को बढ़ाएगा। तो एक बार अग्नि संस्कार किया हुआ अन्न दोबारा नहीं खाना चाहिए। उष्ण भोजन करने से भोजन में रुचि उत्पन्न होती है, स्वाद उत्पन्न होता है, उसके कारण अग्नि बढ़ता है। किसी के अग, मंदाग्नि की शिकायतें कईयों की होती है और आयुर्वेद में कहा गया है कि रोगाः सर्वे अपि मंदे अग्नौ, सभी बीमारियां प्रायः अग्नि के मंद होने से ही होती है। तो यहाँ रोगों की तो जड़ ही काट दी, गरम गरम भोजन खाया तो अग्नि मंद होने का सवाल ही नहीं है, क्योंकि ग्रंथ का वचन है कि अग्नि बढ़ता है और खाया हुआ भोजन शीघ्र पच जाता है। भोजन खाने के बाद दो से तीन घंटे तक आमाशय में रहता है। आंतों के तीन हिस्से हैं, एक आमाशय है, दूसरा ग्रहणी है और तीसरा पक्वाशय है। तो तीन घंटे तक, दो से तीन घंटे प्रकृति के अनुसार समय बदलेगा, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा तीन घंटे तक अन्न आमाशय में रहेगा। इसलिए भोजन के तुरंत बाद सोना नहीं चाहिए। अगर सोएंगे तो शरीर में पित्त बढ़ेगा, विकृत कफ बढ़ेगा, स्थूलता बढ़ेगी, पचन ठीक से नहीं होगा, कच्चा रस बनेगा। और अगर बाई करवट पे सोएंगे तो तीन घंटे के बाद भोजन हजम होने के बाद जो ग्रहणी में आगे चला जाना चाहिए वो आगे नहीं जाएगा। तो गुरुदेव ने ये स्वास्थ्य के लिए सबको बताया कि सूर्यास्त से पहले भोजन कर लेना चाहिए शाम को, या पाँच से सात के बीच भोजन करना चाहिए। तो बराबर पाँच के सात से बीच हम खाएंगे और नौ साढ़े नौ बजे सो जाएंगे, तो तब तक आमाशय से अन्न ग्रहणी में चला जाएगा और अपना पचन ठीक ढंग से हो जाएगा। गर्म भोजन होता है तो वायु का अनुलोम होता है। वायु का अनुलोमन मतलब क्या है? ये पांच वायु अपने शरीर में अलग-अलग गति से काम कर रहे हैं और उनकी प्राकृत गति रहने से हमारे शरीर में कोई बीमारी नहीं बनती। अगर उनकी प्रतिलोम गति बन गई तो उससे कई सारी खतरनाक बीमारियां हो सकती है। हृदय की बीमारी हो सकती है, दिमाग की बीमारी, पैरालिसिस होता है, ब्रेन हेमरेज होता है। तो गर्म भोजन खाने से इतनी सारी बीमारियों से अपनी रक्षा होती है। कितने लोग 45 मिनट से पहले भोजन करते हाथ ऊपर करेंगे? देखो कितने गिने चुने हाथ ऊपर है। बहुत धन्यवाद है इनको कि ये हमेशा स्वस्थ रहेंगे।
जैन धर्म में भी ऐसा कहा गया है कि 50 मिनट से पहले भोजन कर लेना चाहिए, ऐसा मैंने सुना था। गर्मा गर्म भोजन करेंगे तो जिनके शरीर में विकृत कफ है उसका शोषण हो जाएगा। विकृत कफ का शोषण होने से कफ की बीमारियां नहीं बनेगी, स्थूलता नहीं आएगी।